Hello guys, welcome to Achieve IAS. My name is Ayush Methi. इस वीडियो में हम Ancient History of India का 21वां एपिसोड स्टार्ट करने जा रहे हैं। चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि हमारे सभी NCERT सब्जेक्ट्स के लिए टेस्ट सीरीज फॉर्मेट में कोर्सेज आते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं और वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं। पढ़ते हैं timeline of important Maurya rulers. ये कुछ मौर्य रूलर्स हैं इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जो आए थे। और बेसिकली आप देखेंगे जो जो डायनेस्टी है वो बेसिकली Chandragupta Maurya से शुरू हुई थी। फाउंडर थे वे 321 से दो सौ सत्तानवे बीसी तक थे और जिनके लास्ट रूलर थे वो बृहद्रथा थे। तो ये सबसे जो हमारे फाउंडर थे वो थे Chandragupta Maurya, काफ़ी पावरफुल थे। इनके बारे में पढ़ने से पहले आपको बता दूं कि हमें पता कैसे चलता है मौर्य एज के बारे में कि कौन पावरफुल था, किसने क्या क्या किया, कैसे किया, कब किया। तो कई सारे सोर्सेज हैं, जैसे बुद्धिज्म और जैनिज्म के लिए थे ना, वैसे कई सारे सोर्सेज हैं। जैसे वैदिक एज के लिए था। मौर्य एज के लिए कौन से सोर्सेज हैं? बुद्धिस्ट टेक्स्ट सबसे पहले तो कौन कौन सी? जताकाज, दिव्यदान, अशोक वंदन। फिर आपकी श्रीलंकन टेक्स्ट है महावंशा और दीपावंशा। महा श्रीलंका में काफ़ी ज़्यादा परचम फैलाया था अशोका ने बुद्धिज़्म का, ध्यान रखना। पुराणाज में भी मेंशन है। कौटिल्य का अर्थशास्त्र, उसमें तो पूरा सोशल इकोनॉमी पूरा पूरा स्टेटस ही बता रखा है इन्होंने तो। मेगस्थनीस ग्रीक एम्बेसडर था, इंडिका नाम की इसकी बुक थी, इसमें सब कुछ लिखा है इसने। विशाखादत्ता की मुद्रा राक्षसा, इसमें इस तरीके से बताया कि नंदा को कैसे ओवरथ्रो किया गया Chandragupta Maurya के द्वारा, संस्कृत में है। तो स्पेसिफिकली भी पूछ सकता है यूपीएससी में किस टेक्स्ट में बताया गया है Chandragupta Maurya ने नंदा को ओवरथ्रो कर दिया था, तो विशाखादत्ता की मुद्रा रक्षा में, विशाखादत्ता थी मुद्रा राक्षसा में, ठीक। सोमदेव की कथा सरित सागर, क्षेमेंद्र की बृहद कथा मंजरी और कल्हना की रजत रंगिनी। ये कश्मीर के ऊपर भी हैं। ये जो टेक्स्ट है ये मिडिवल कश्मीर, मिडिवल टाइम के हैं और कश्मीर के ऊपर काफ़ी कुछ जानकारी हमको इनसे हासिल होती है। लास्ट में अशोका इंस्क्रिप्शंस, अशोका इंस्क्रिप्शन से तो अशोका के बारे में काफ़ी कुछ हमको नॉलेज मिलती भी है और काफ़ी कुछ पढ़ने योग्य भी है। Maurya empire, rise of Mauryas, last ruler था नंदा का धनानंदा, अलेक्जेंडर आया था जब। धनानंदा काफ़ी अनपॉपुलर था, बहुत बेकार टैक्स रखता था, ऑप्रेसिव टैक्स रिजीम था इसका। और अलेक्जेंडर का इन्वेजन हुआ तो नॉर्थ वेस्टर्न साइड वैसे ही जो इंडियन डायनास्टीज थी, जो पावर्स थे, छोटे छोटे रीजनल पावरफुल किंग्स थे, रूलर्स थे, उनकी ऐसी पावर खत्म हो गई थी, तो Chandragupta Maurya को और थोड़ा फायदा मिल गया।
मौर्य अगर मैं एम्पायर की बात करूं, नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में इंडो ग्रीक रूलर्स का राज था। चंद्रगुप्त ने कौटिल्य की मदद से नॉर्थ वेस्टर्न जो रूलर्स थे उनको भी हराया, साथ ही साथ धनानंदा को भी हराया और धनानंदा को हरा के गद्दी संभाल ली। मौर्य एम्पायर पूरे राज करने लग गया। जो फाउंडर थे चंद्रगुप्त, उनके बारे में पढ़ते हैं। कौटिल्य ने इनको ट्रेंड किया था, एक बिल्कुल हम्बल फैमिली में पैदा हुए थे। ग्रीक्स इनको सेंडोकोटोस कहते हैं। क्या कहते हैं? सेंड्रोकोटोस। अलेक्जेंडर ने भारत में जब हमला करने की सोची और लेकिन वो आगे नहीं बढ़ पाया। चंद्रगुप्त ने काफ़ी सारे ग्रीक रूल जो सिटीज़ थी उनको डिफीट किया। नॉर्थ वेस्ट पार्ट जो है हमारे देश का, उसमें थोड़ा प्रभुत्व जमाया। सारी स्ट्रेटजी कौटिल्य ने दी थी, सब कुछ प्लान कौटिल्य का था। चंद्रगुप्त ने उसको पूरी तरीके से आंख बंद करके एग्जीक्यूट किया। आर्मी बहुत बड़ी थी इनकी। मगध, अब नॉर्थ वेस्टर्न साइड इन्होंने राज करना, राज कर लिया, जीत हासिल कर ली। ईस्टर्न साइड ये चले गए और धीरे धीरे उन्होंने जो है मौर्य एम्पायर की फाउंडेशन की। एक मैप है आपके सामने, चंद्रगुप्त के कॉन्क्वेस्ट है। नॉर्थ वेस्टर्न साइड जाके ग्रीक रूल सिटीज़ में पहले जो रूलर्स थे उनको हराया, फिर ईस्टर्न साइड जाके इन्होंने जो है ये अपनी प्रभुत्व जमाने की कोशिश की। डेक्कन में जो है ना Chandragupta Maurya पहुंच पाएंगे ना अशोका पहुंच पाए डेक्कन की साइड, ठीक है। डेक्कन की साइड जो है थोड़ी सी दिक्कत हो गई थी, वो मैं बताऊंगा क्या था, लेकिन आगे आने पे अभी हम पढ़ेंगे कि 305 बीसी में उन्होंने ट्रीटी की उन्होंने सेलेकस निकेटर के साथ, जो कि एक अलेक्जेंडर के जनरल थे और नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में राज कर रहे थे। तो सेलेकस निकेटर को हरा दिया चंद्रगुप्त ने। बलूचिस्तान, अफगानिस्तान, इंदस के वेस्ट का रीजन भी इन्होंने ले लिया। अब कौटिल्य ने क्या कहा कि आपने हरा तो दिया, लेकिन ये वापस हमला भी कर सकता है, भरोसा क्या है इनका। तो हमला ना करे, युद्ध ना करना पड़े और हम लड़ाई जीत भी ले, तो इसके लिए आपको डिप्लोमेटिक रिलेशन करने पड़ेंगे, डिप्लोमेटिक तरीके से काम करना पड़ेगा। और Chandragupta Maurya ने कौटिल्य की स्ट्रेटेजी के मुताबिक सेलेकस निकेटर की जो डॉटर थी उससे शादी कर ली। सेलेकस निकेटर ने दहेज में in return he gave him 500 elephants. Seleucus Nicator ने युद्ध को अवॉइड कर दिया, अब नहीं हो सकता, अब फैमिली रिलेशंस हो गए। हम्म, तो इस तरीके से काम किया जाता था, बिना लड़ाई किए अपना युद्ध जीत लेना। ये स्ट्रेटेजी थी कौटिल्य की, शुरू वहां से हुई थी। मेगस्थनीज ग्रीस का एक एम्बेसडर था चंद्रगुप्त के कोर्ट में, बहुत कुछ वहां से ये लिख के लेके गया अपनी बुक इंडिका में, पैक्स इंडिका नाम था शायद इसका, जहां तक मैं जानता हूँ। तो इंडिका में बहुत कुछ इन्होंने लिखा।
और चंद्रगुप्त ने अपनी पॉलिसी काफ़ी अच्छी एक्सपेंशन की जो थी उसको अपना कंट्रोल पूरे प्रेजेंट इंडिया में ज़माने में किया। कलिंगा तक वे पहुंच गए, एक्सट्रीम साउथ तक वे पहुंच गए। हालांकि नीचे जो आप देखोगे बिल्कुल जो साउथ में है वहाँ तक वो नहीं पहुँच पाए थे। अशोका डेक्कन तक राज नहीं कर पाए थे। अशोका भी आए थे, जब पढ़ेंगे अशोका के बारे में भी। Chandragupta Maurya 321 बीसी से दो सत्तानवे बीसी तक रहे। Chandragupta Maurya कर्नाटका में भद्रबाहु के साथ, मैं आपको बताया था कि जैन मॉन्क जो थे भद्रबाहु, उनके साथ श्रवण गोला जो हिल्स थी कर्नाटक कर्नाटका में, श्रवण बेगोला की हिल्स, श्रवण बेगोला के हिल्स कर्नाटका में वहाँ चले गए थे। और राजगद्दी तो कोई तो संभालता ही, तो अपने पुत्र बिंदुसारा को थ्रोन दे दिया। तो ठीक है, अब बिंदुसारा आया। बिंदुसारा की अगर बात करें तो चंद्रगुप्त के बेटे थे, जैसा हमने पढ़ा। 297 से 273 बीसी तक ये राज किए। इनको ग्रीक सोर्सेज अमित घाटा बुलाते हैं। क्या कहते हैं? अमित्र घाट। अच्छा, Chandragupta Maurya को क्या बुलाते थे? सेंड्रोकोटोस। क्या बुलाते थे? सेंड्रोकोटोस। बिंबिसारा को क्या बुलाते हैं? अमित्रा घाट्स या अमिट्रोचेट्स, ग्रीक सोर्सेज। तो ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है। अच्छा, एम्बेसडर कौन था इसके कोर्ट में? डेमाचस। क्या था? डेमाचस। Chandragupta Maurya के कोर्ट में कौन था? कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ, मैंने बताया अभी। और बिंदुसारा का बेटा था कौन था? पुत्र अशोका। अशोका उस टाइम पे गवर्नर थे उज्जैन के, जब राजा था बिंदुसारा। तो बिंदुसारा जब रिटायर हुआ तो अशोका आए। लेकिन बिंदुसारा की खास बात यह है कि मौर्य एम्पायर को मिसोर तक ही लेके गए, साथ ही साथ आजीविका को पैटर्नाइज किया। आपने पढ़ा होगा जो स्कूल्स होते हैं, हेटेरोडॉक्स स्कूल्स, मैं नाम भूल रहा हूँ, ये जिसमें बुद्धिज्म, जैनिज्म, आजीविका, अजनाज और चारवाकाज आते हैं। तो उनमें आजीविका स्कूल है एक, जो कहते हैं कि सब कुछ नियति पे छोड़ दो, तुम्हारे हाथ में कुछ भी नहीं है, सब कॉस्मिक प्रिंसिपल पे बेस्ड है, सब कुछ निर्धारित है, कर्म के ऊपर डिपेंड है। तो जो तुमने किया है, जो तुम्हारा भाग्य है, वही होगा। कर्म ना करो, कर्म करने से कुछ भी नहीं होगा, नो यूज ऑफ कर्मा, सब कुछ प्री डिसाइडेड है। तो ये जो स्कूल था आजीविका का, इस स्कूल को श्रमण स्कूल्स भी कहते थे। अब याद आया, श्रमण स्कूल्स, जैनिज्म, बुद्धिज्म, आजीविका, जना, चरवाकाज, इस सारे श्रमण स्कूल्स के पार्ट हैं। ठीक है, तो आजीविका को पैटर्नाइज किया बिंदुसारा ने, ये याद रखिएगा। बिंदुसारा ने किसको पैटर्नाइज किया? आजीविका को। चलिए आज के लिए इतना ही, कल हम अशोका पढ़ेंगे और कल मौर्य एम्पायर हम खत्म कर देंगे। धन्यवाद, गुड बाय।